अच्छा आप ये मांनते हो कि जो लॉंग डिस्टेंस वाला ट्रेन का सफर होता है उसमें घर से खाना लेकर ना चलो तो ऐसा लगता कि कुछ रह गया कुछ कमी रह गया है ना जब तक पूरी आलू की सबजी साथ ना हो तो ट्रेन का सफर सफर नहीं लगता इस आर्टिकल को स आप ट्रेन में ट्रेवल करते हैं चलेगा लेकिन कहीं मन मैं डर ना आए कि आप अपने साथ खाना लेकर नहीं चलेंगे अगर आपको इन तीनों में कोई भी रुची है कहानिया सुनना पसंद है तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब करिएगा कभी-कभी मूवी देख लेते हैं तो उसके रेवियू कर देते हैं और कभी-कभी ऐसा ही आप लोगों का थोड़ा बड़पन मिलता है तो लाड़ प् मैं चलो अब उसे दीरे-दीरे ठीक करेंगे जब तक आप बताओगे नहीं मैं नहीं सुधरने वाला आप सुधारोगे तब ही सुधरेंगे फीड़बैक दे दिया करो कॉमेंट में आकर कुछ लिख दिया करो अपने बार में लिख दिया करो थोड़ा सा किने तिन मैं यहा था या हमारी भेट एक प्रेट से होई थी कन्फ्यूज हैं जा रहे हैं जम्मू इनकी ट्रेन है गासेबाद से और कहते हैं कि अक्सर ये ट्रेन जब भी सुनो लेट हो रही थी आदा गंटा लेट है 15 मिनट लेट है हमारे रिलेटिव भी एक बार जब गए थे और वैशनो द हलका हलका सर्दी का मौसम बस शूरू ही हो रहा है और सर्दी ऐसी लग रही है स्टेशन पे कि बस क्या पताएं परिवार में कौन-कौन जा रहा है चार तो बच्चे हैं छोटे बच्चे हैं सभी लोग आठ साल दस साल बारा साल और पंदरा साल एक इनकी धरम पतनी है सुम सुमन जी के हस्बेंट का नाम है राकेश पूरा परिवार गूमने जा रहा है सबसे बड़ी बात कि वैशनो देवी दर्शन के लिए जा रहे हैं लेकिन गूमना क्यूं बोल रहा हूं क्योंकि सबसे पहले तो वहाँ पर एक रिलेटिव की शादी अटेंड करनी है जब मू इन्हें उमीद भी नहीं थी कि ऐसा भी कुछ होता है घर से जब इतने लोग चल रहे हैं तो पूरी आलू की सबजी सब कुछ बना कर चले थे गाज़ेबाद के स्टेशन पर खड़े थे और सुमन जी अपनी बहना से कहती है कि हमने सारा काम तो ठीक कर लिया बस पानी की ब तो जरूर ले लो राकेश जी का एक हमेशा से प्लान रहता है कि मैं कोई भी समान स्टेशन से नहीं खरीदूँगा मतब जो भी खरीदना है चाह स्टेशन के बाहर आकर थोड़ा सा 500 मिटर दूर जाकर मार्किट से खरीद लूगा लेकिन स्टेशन से नहीं पता नहीं कुछ भी नहीं लेना और मैं अभी देखी रहा हूं कि ट्रेन अभी लेट है 25-30 मिनट तो इतनी देर में तो मैं स्टेशन से बाहर जाकर पानी की बॉटल लेकर आ जाओंगा चार पानी की बॉटल ठीक रहेंगी नहीं बड़ी हाँ हाँ ठीक है काफी है और वैसे भी मौसम जब लगती है ना बहुत जोर की लगती भाई और सर्दियों की प्यास तो kontrol भी नहीं होती है यकिन मानिए गर्मी की प्यास को आप थोड़ा सा देर रोक सकते हो लेकिन जो सर्दी में प्यास लगती है भाई वो तो पानी चाहिए तो चाहिए अब यहां बच्चों को भी लग री थी और जो इनकी sister-in-law है उन्हें भी और एक आग पूरी इन्हों ने यहाँ पर खाई थी सुमंजी ने तो उनको भी थोड़ा गला गीला करना है अब राकेश जी कन्फ्यूज हो गए कि भई एका एक ट्रेन आ गई और मैं अगर पानी की बॉटल लेने गया एका एक यह चल ना दे गड़वर हो जाएगी एक काम करते हैं आगे किसी station से ले लेंगे अभी चलते हैं अंदर अपनी seat वगएरा देख लेते हैं जबकि यहाँ पर गाड़ी खड़ी होती है आपको इतना भरपूर समय मिलता है कि आप अराम से अपनी जगे देख कर ढूंड कर बै भी पॉसिबल बट होता क्या है कि यहाँ जब यह station पे मतलब train की तरफ बढ़े तो पानी की बोटल खरीदें के सब ऐसा इन्हें सुनाई दिया राकेश जी को एकदम क्लीर सुनाई दिया इन्होंने का नहीं चाहिए इनकी वाइफ ने पूचा कि क्या हो गया क्या नहीं चा राकेश जी को एक हसी भी सुनाई दी है जैसे कोई उनका मजाग बना रहा हो क्या हो गया डर गया क्या डर लग रहा है क्या राकेश जी ने का कि तुम में से किसी को पानी वाले की आवाज आई थी पानी वाली की आवाज अरे अगर कोई पानी की आवाज सबके लिए बोले तो भीर में सब लोग को ध़र जा रहा है कोई लिदार जा रहा है कोई से Why Regоровat से बाहर निकलने की कोशिशिश कर रहा है कि मौसम काफी सर्द है जल्दी से जल्दी घर पहुंचे यह जल्दी से जल पानी की बाल्टी है उसमें पानी की बोथले लग रही है तुम ही थे दूर से पूछा थोड़ा तीज अवाज में उसने ऐसे इशारा करा कितने की है पानी की बोटल पीछे से सुमंजी आती है क्या हुगा चलो ना चल देगी क्या फाइदा है नहीं मैं पानी की बोटल ले ल तब आई, सुमन जी ने का कि आपकी तब ठीक है, माते हात लगाया कि बुकार वगएरा तो नहीं है, क्या हुआ, सब सही है ना, तब ही इनकी सिस्टर इनलौ भी आ गई, बच्चे वगएरा सब बैठ गए है, सीट मिल गई है, आप बाहर क्यों हो, दोनों क्या हुआ, पानी अरे, आगे से ले लेंगे अगर आप उसी बात को सोच रहे हो, नहीं, मुझे समझ नहीं आ रहा कि तेरे जीजु और क्या हो रहा है, ये बार बार किसी को देख रहा है, किसी आवाज सुन रहें, हमें तो नहीं दिख रहा, ये ऐसी बात मत करूं मुझे डर लगता आप बच्चे भी बैठे हैं इनके साथ ही ठीक है जो इनकी सिस्टर इनलो हैं वो सामने बैठी हैं इनकी वाइफ सुमझ जी इदर बैठी है तो राकेश जी ऐसे ही बस डरते हुए दर देख रहेते की कौन-कौन बैटा है जब कि यह सारा इनका ही था जहां पर यह बैठे हैं और अराम से लेट कर सो कर जाएंगे भाई लेकिन नजर इनकी सीट के नीचे गई यहां जो इन्हें दिख रहा है उस पर भरोसा करना थोड़ा सा मुश्किल है यह अपने पैर पहले तो इन्होंने थोड़े से फैला रखे थे काफी देर हो गई थी वहाँ पर स्टेशन पर अगह यह है यहाँ आप कौन वेट हो ऐसे नहीं बैठ सकते हैं आप यहां से जाएए आप सोमझ जी ने का रहे हैं किसे बोल रहे हो उन्होंने सीट के नीचे जहां कर देगा तो सीट पूरी खाली है राकेश जी ने जब वो सीट के नीचे जहां कर रही थी तब ही अपने कुछ अजीब सा हो रहा है तब है तो मेरी बिलकुट ठीक है आँखो पर यकिन नहीं हो रहा है आपने क्या देखा है मैंने एक आदमी को देखा है इस सीट के नीचे है उसका पूरा हूँ यहां से यह सब कुछ खराब सा हुआ पड़ा है जैसे जला हुआ हुआ हो अजीब कर रहे थे तब ही खिड़की पर एक आदमी आकर खड़ा हुआ भाई सब आप जरा सामने वाले को बुला देंगे मुझे उन से कुछ बात कर नहीं है जी मैं बुलाता हूँ हाँ जी बेहन जी सुनिए एक निट आपको ये बुला रहे हैं अब उन्होंने जब खिड़की की त बाई सब खड़े थे आपके साथ कोई है क्या जानने पेचानने वाला उन्होंने का नहीं हमारे साथ तो कोई नहीं है मैं और मेरे हस्बंड है बस और यहां हमें कोई जानता नहीं है यह कौन सी जगे आई है उन्होंने का गाजबाद आया है नहीं यहां हमारा कोई जानने जो इनकी तरफ की खिड़की वो थोड़ी अटक गई, जाम हो गया था कोशिश कर रहे हैं फिर कहते हैं कि सोरी ये इस से ज़्यादा भी बंद नहीं हो रही है मैं थोड़ी देर बाद कोशिश दुबारा करूँगा उन्हें ने का कोई बात नहीं जैसा आपको सही लगे, भई आपके साथ बच्चे भी है ना छोटे तो काई ठंडी हवा लगे जी जी हम देख लेंगे दुबारा अब ये ट्रेन चल रही है और साथ साथ इन्हें कोई देख भी रहा है लगातार उसको ये देख रही है और उसकी नजर इन पर से हट नहीं रही है ट्रेन प्लेटफॉर्म छोड़ चुकी है उसके बाद भी वो आदमी इन्हें दिख रहा है ये घवराट में उस पर से नजर भी नहीं हटा पारे और डर इतना है कि किसी को कुछ बता नहीं पारे और ऐसा पॉसिबल कैसे है चलिए प्लेटफॉर्म पर कोई थोड़ा सा नीचे होकर हमारी ट्रेन में अंदर जहांक रहा है समझ आता है ट्रेन रफ्तार पकड़ चुकी है ट्रेन अब पट्री पर हवा से बाते कर रही है और ये मुझे लगातार कैसे दिख रहा है क्या कोई मुखटा है जो किसी ने टांग दिया है और ये अब हट नहीं रहा कन्फरम करने के लिए खिड़की को थोड़ा सा और कोल कर जहांकते है तो वो ट्रेन में से ही बाहर निकला हुआ है ऐसा इने लगा लेकिन ये दर्वाजे पर थोड़ी ना बैठे है और ऐसा कैसे पॉसिबल हो जाएगा अपने आप पर बहुत जादा कंट्रोल करके चुप चाप आकर बैठ गए अपनी सीट पर डर इनके चेहरे पर तमाम दिख रहा था मैं एक मिनट फ्रेशो कराता हूँ ये यहां से उठते हैं मतलब ये तो सिर्फ कहने वाली बात थी इनने जाकर बस दर्वाजा कोल कर देखना था कि क्या है बाहर जब इन्होंने दर्वाजा खोला तो इत्तिफाक ऐसा रहा कि कोई ठीक ठाक परसनेलिटी वाला आदमी जो की इन्हें सई समय पर रोक पाया एकदम इन्हें देख लिया ये बाहर कूद रहे थे ठीक है तब ही एक आदमी ने इन्हें रोक लिया इन पर चिलाया इन्हें डाटता है और कहता है कि ये सब मूर्खता करने की क्या जरू होता है आपको अपने परिवाल के बारे मैं सोचना चाहिए था उन्होंने का बाई सब धका आप नहीं दिया है मुझे उन्होंने का मैंने धका दिया है मैं तो वाश रूम से निकल कर बस अपने ये वॉश وेशन पर हाथ दोने आया था मैंने आपको देखा है जम करते हूँए उन्ह информable मुझे किसी ने धक्का दिया है अरे मैंने कैसे धक्का दिया आपको ये बताइये और मैं तो वाश वेशन पर हाथ जब गीले है अगर आपको धक्का दिया था तो शर्ट पे कहीं हाथ गीले लगते नहीं लगते मेरे हाथ अभी भी गीले हैं उन्होंने अपनी शर्ट वगेरा चेक करी लेकिन मुझे धक्का दिया था सर किसी ने आप किस के साथ हो मैं मेरी वाइफ है और मेरी सिस्टर हिनलो है बच्चे है आपके साथ कोई आपकी उमर का कोई संगी साती है नहीं कोई नहीं आप एक काम करिए आराम करिए बैठिए और दुबारा दर्वाजे की तरफ मत आईएगा इन्हें समझ नहीं आया कि मुझे 100% किसी नहीं धका दिया था अब वो कौन है कैसे है उस आदमी ने भी ठीक बुला कि मेरे तो वाश वेसन पे हाथ गीले थे अगर तुम्हें धका देता तो शर्ट पे कुछ तो कलर मतलब पानी बगर कुछ तो लगता या मैंने पहले हाथ पहुँचे फिर उसके बाद तुम्हें धका दिया फिर उसके बाद तुम्हें पकड़ लिया और उसने पकड़ा भी इत्तिफाक में था किसमत अच्छी रही इनकी या वो आदमी इशुर का रूप बनकर आ गया वो ठीक कॉर्णर पे आकर खड़ा हो गया उसने खाने के लिए कुछ इंसे मांगा उन्होंने का मैं अभी खाने को आपको देता हूँ पूरी पूरी सबजी निकालना पूरी सबजी निकालना पूरी सबजी निकाली करें मजाग की बात नहीं है आप ये मत करिए ये आप किसी को दिखाने की कोशिश कर रहे हो कि यहां कुछ है है और इसको पैर harvest की कहते हैं कोई पैरा नॉर्माल एक्टिविटी नहीं हो रही है जिसे आप जबरदस्ति के बनाने की कोशिश कर रहे हैं नहीं आप ऐसे क्यों बोले भाईजा और कुछ लोगे वो आदमी इसे दिख रहा है उसके दांत नहीं है जिस तरह से वो खाना खा रहा है ऐसा लग रहा है निगल रहा है जैसे बुजर्ग लोग बिना दांत के खाते हैं उस तरह का पूरा उसका सामने का गला हुआ सा है, जमीन पर गिर रही है, लेंगे आप लेंगे और छोड़ देता है, सब को दिख रहा है और ये ये कह रहा है, वो आदमी खड़े होके पूरियां खा रहा है, घर वालों को समझे नहीं आ रहा है, अब सोचिए जो निकल रहा है इधर से आ रहा है जा रहा है, ये साइड हो जात और एक आदनी जो कॉर्णनर में बैठा हुआ था वो बार बार उन पूरियों को थोड़ा सा साइड कर रहा था किसी का पैर ना लगे ये 25-30 मिनट तक चलता रहा बाई साब और कुछ लोग है आप उसने इशारा कर दिया नहीं आप यहां बैठिये आप भी जमू जा रहे हैं अब ये जमीन पर ही बैठ गए भाई साब राकेश ज़ी जमीन पर बैठ गए उस आदमी से बात करने के लिए क्यूंकि उसे सीट आफर कर रहे थे कि आप सीट पर बैठ यह तो इसना मना कर दिया नहीं हैं यहीं सही हो यह बात कर रहे हैं उससे जब वो इनका निया दोस्त जमीन पर बैठा तो ये भी जमीन पर बैठ गए जिसने पूरा ये अपना बॉक्स रिजर्व कर रखा है सो कर जा सकता है वो जमीन पर बैठा है बस ऐसे और भाई साथ मैं अपनी पतनी अपनी सिस्टर इन लो बच्चों के साथ शादी में जा रहा हूँ आप भी चलेंगे मेरे साथ और कहा रहते हो मैं वहा रहता हूँ आपने बताया नहीं आप कहा रहते हो बाते करे जा रहा है यहाँ एक आदमी और आया उसने इनने देखा और सीधा चला गया वापस आया देखता है कैते आए? क्या कर रहा है आदवी? आप मुझ से क्या रहो कुछ? हाजी आप से कह रहा हूं आप जमीन पर क्यों बैठे हैं? रिजर्वेशन नहीं है क्या? नहीं, है ना? तो वायफ और सिस्टर इन लोग कहती है कि ये हमारे साथ हैं और ना जाने क्या हो रहा है रादे गंटे से इन्हें बोलने की सीट पर बैठ जाए ये नहीं बैठ रहे हैं जमीन पर बैठ रहे हैं और उन्हें का कुछ लिया दिया खा लिया क्या किसी का किसी चीज पर पैर पड़ गया कुछ बुरी चीज साथ लग गई किया इन्हें कहां ले जा रहे हुआ उन्हें का हम जम्मू जा रहे हैं पहले एक शादी अटेंड करनी है फिर उसके बाद मा वैशनों की दर्शन करनी है तो ये क्या कहते हैं कि काम उल्टा कर लेना पहले करना दर्शन और उसके बाद करना शादी अटेंड क्योंकि हो सकता है कि भैरो बाबा इसे ठीक करने जैसे ये आपको मैं कुछ बोलूँगा नहीं आप दोनों ही हो बस और ये बच्चे साथ मैं उन्होंने का हाँ जमू में कहां पर जा रही हो आप शादी में उन्होंने जगे बताई तो इत्तिफाग देखिए कहते हैं कि मेरे चाचा के बेटे की ही शादी है गुडिया का नाम ये है उन्होंने का हाँ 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 हमारी गुडिया का नाम ये है जिन से शादीत है हुई है, हाथ जो उड़ता है आप तो जिम्मेदारी है, मैं आप लोगों के साथ चलूँगा, बैसा आप एक नट खड़े हुई है, अरे नहीं मैं उनके पास बैठा हूँ, नहीं नहीं उन्हें भी बिठा लेगे, आप जिसे देख रहे हो ना उसे भी बि बात करते हैं, उन्हाना का बिल्कुल नहीं, ये बिल्कुल भी ऐसे नहीं है जैसे इस वक्त देख रहे हैं, और ये बात करते हैं उस आदमी को देखते हैं, उन्हाना का उस आदमी से एक बात पूछी है जरा, उन्हाना का कि किस से पूछना जी, जिसको आप देख रहे हो जो आपका नया दोस्त बनाए हैं ट्रेन में, आप उससे एक बात मेरी तरफ से पूछ लोगे, जी जी बताइए, उससे पूछो कि मीठे में क्या पसंद है उसे, अच्छा, लेकिन हम कुछ लाई नहीं, अरे, आप नहीं लाई, मैं आपका मित्रू न, मैं लाता हूँ, मैं आ अगर कोई आपके घर सिर्फ दो पीच लेकर आ रहा रहा न, कटोरी में, तो खेर, जो चीज बता दी उसे, मैं दुबारा रिपीट करूँगा, तो कहोगे कि अच्छा, अपनी कई होई बात को दुबारा रिपीट करता है तू, इस आदमी ने पूछा, राकेश ने, आप म मिनट बाद, ना जाने कैसे, या तो इनके पास थी, एक बरफी और एक बेसन का लड़ू, ये दोनों चीज़े लेकर आए, बेसन के लड़ू पर, यहां पर इन ही से कहा, सुमझ जी से, कि यह जो आपके मांग भरी हुई है, इसका छोटा सा सिंदूर लेकर मेर को देदो, या आप जो लगा रखा है मांग में, उन्हों ने का, इससे आप क्या करोगे, उन्हों ने का, वो बाद में बता दूँगा मैं, जी ठीक है, उन्होंने थोड़ा सा सिंदूर लिया, और वो जो आदमी है, उनके सामने कर दिया, उन्होंने लिया, कुछ पढ़ा, और सिर्फ अब वो थोड़ा सा पीछे हो गया आत्मी जो इन्हें दिख रहा है जिसका चहरा बड़ा बहानक सा है जला हुआ सा फेस है गला हुआ सा मूँ है आप उधर किदर जा रहे हो सुनो मेरी बात अरे आप बात का जवाब दो और वो कुछ गुराहट सी हुई और ये सब ने सुनी सब लोग ऐसे सिमट गए जो नींद में थे ना वो भी जाक कर उठकर बैट गए कि ये कैसी हवाज थी मतब सब को पता था कि हमने कुछ अजीब सुन लिया उसके बाद ट्रेन में बहुत ढूनला इस आदमी ने राकेश ने इनका नया मित्र मिला नहीं वो आदमी बोलता है कि आप दस मिनट रुकिय में आ रहो हूँ और फिर वो आदमी भी इने कहीं नहीं मिला ये जब शादी में पहुँचे ना जब बताया उनोहने कि हमें इस नाम का एक आदमी मिला था वो बता रहा था कि कि आपके रिष्टेदार हैं उन्होंने का इस नाम का कोई रिष्टेदार नहीं है जो कि ट्रेन से सफर करके आ रहा हो और अपने आपको हमारे डिलाटिव बता रहा है है आपको कैसा लगा बताना चाहिएगा ठीक है so thank you so much for watching मेरा नाम ने तिन्हें मुलाकात करूँ एक next वीडियो में हर हर महादेव जै भोले नात तन्यवाद